dolphin टेलीफोन पर एक दूसरे से बातचीत कर सकती है और पता लगा सकती है कि सामने फोन पर कौन है, जैसे उसका बेटा एटसेट्रा। फिलहाल पृथ्वी पर dolphins की इकतालीस जीवित प्रजातियां हैं। इनमें से सैंतीस समुद्रों में और चार नदियों में पाई जाती है। जानवरों में सबसे लंबी याददाश्त dolphin की ही होती है। dolphin की उम्र पंद्रह साल होती है, कुछ प्रजातियां पचास साल तक भी जिंदा रहती है। dolphin इंसानों से दस गुना ज्यादा सुन सकती है, लेकिन इन्हें खुशबू और बदबू नहीं आती। सबसे छोटी dolphin चार फीट की और सबसे लंबी dolphin बत्तीस फीट की है। dolphin के दांत होते हैं, लेकिन ये भोजन को कभी चबाती नहीं, बल्कि सीधे निगल जाती है। सबसे छोटी dolphin 40 किलो की और सबसे बड़ी dolphin 9000 किलो की है। dolphin खुद को शीशे में पहचान सकती है। अमेरिकी नेवी के पास 75 प्रशिक्षित की गई dolphins है, जो उनकी पानी के अंदर माइंस और दुश्मन तैराकों को ढूंढने में मदद करती है। dolphin एक आंख खोल कर सोती है। dolphin 36 के एम आर की स्पीड से भी तैर सकती है, जबकि इंसान अधिकतम 8.6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ही तैर पाते हैं। dolphin और व्हेल जब बच्चे को जन्म देती है, तब पहले उसकी पूंछ निकलती है, ना कि सिर। मेल dolphins को बुल्स और फीमेल dolphins को काउस कहा जाता है। पहली दो मुंह वाली dolphin 2014 में तुर्की की एक बीच पर पाई गई थी। dolphins का सेक्स नाभि से नाभि में होता है। जब किलर व्हेल और बॉटलनोस dolphin का आपस में सेक्स करवाया गया तो एक नई प्रजाति वुल्फिन पैदा हुई। dolphin और व्हेल जब बहुत ज्यादा खुश होती है, तब वो चिल्लाने लगती है। dolphin अपनी त्वचा की ऊपरी परत को हर दो घंटे में उतार देती है। ब्रिटिश पानी में जितनी dolphin मौजूद है, उन सभी पर इंग्लैंड की महारानी का हक है। dolphin समुद्र का पानी नहीं पीती, क्योंकि ये इन्हें बीमार और यहाँ तक कि मार भी सकता है। dolphin जो भोजन खाती है, उसी से पानी की आपूर्ति कर लेती है। dolphin अपने आप सांस नहीं लेती, यही कारण है कि नींद में भी इनके दिमाग का एक हिस्सा जागता रहता है, जिससे सांस ली जा सके। dolphin पानी में 990 फीट की गहराई तक जा सकती है और पानी से 20 फीट ऊपर तक उछल सकती है, यानी दो मंजिला इमारत के बराबर। यदि आपको कोई dolphin समुद्र से बाहर बीच पर मिलती है तो उसे वापस पानी में भेजने की कोशिश न करे, क्योंकि ये ऐसा बीमार होने पर डूबने से बचने के लिए करती है। dolphin के पास दो पेट होते हैं, एक पेट में भोजन का भंडारण होता है और दूसरे पेट को पाचन के लिए उपयोग किया जाता है।
dolphin कभी अकेले नहीं रहती हैं, यह हमेशा समूह में रहना पसंद करती हैं। इनके एक समूह में 10 से 12 सदस्य होते हैं। भारत में dolphin गंगा नदी में पाई जाती हैं, लेकिन गंगा में मौजूद dolphin धीरे धीरे विलुप्त होती जा रही हैं। dolphin पानी के अंदर 10 से 15 मिनट तक ही रह सकती हैं, क्योंकि वह पानी के अंदर सांस नहीं ले सकती। सांस लेने के लिए उन्हें पानी की सतह पर आना पड़ता है। Dolphin dolphin नाम ग्रीक शब्दों डेल्फिस डेल्फिस और डेल्फ्स डेल्फस से आया है, जिसका अर्थ है fish with a womb. Dolphin के मुंह में लगभग 100 दांत होते हैं। वे अपने शिकार को पकड़ने में दांतों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वे इससे चबाते नहीं हैं। वे अपने शिकार को साबुत निगल जाते हैं। अधिकांश जीव प्रजनन के लिए संभोग करते हैं, लेकिन dolphin ऐसे जीव हैं जो इंसानों की तरह अपने आनंद के लिए भी संभोग करते हैं। Dolphin का गर्भकाल प्रजातियों के अनुसार भिन्न हो सकता है। छोटी प्रजातियों जैसे कि टक्सीक्सी dolphin, ट्यूक्सी dolphin के लिए यह अवधि लगभग 11 से 12 महीने है, जबकि orca orca जैसी बड़ी प्रजाति के लिए लगभग 17 महीने हैं। सामान्यतः मादा dolphin एक बार में एक बच्चे को जन्म देती हैं, लेकिन कभी-कभी वे जुड़वा बच्चों को भी जन्म देती हैं। Dolphin एकमात्र स्तनधारी है जिसमें जन्म देते समय सिर के बजाय पूंछ पहले बाहर आता है। जन्म देने के बाद मादा dolphin अपने बच्चों को 11 से 18 महीने तक अपने साथ रखती हैं और उनका पालन पोषण करती हैं। मादा dolphin अपने बच्चों को प्रचुर मात्रा में वसा युक्त दूध पिलाती हैं। Dolphin के द्वारा निकाले जाने वाली ध्वनि की रेंज बहुत विस्तृत है।